आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल STOCK BAJAR में। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यस बैंक के शेयर के बारे में, जिसमें हम जानेंगे कि कल यस बैंक में हमें काफ़ी बड़ी वॉलेटिलिटी देखने को मिली थी एंड गिरावट भी देखने को मिली थी, तो उसके पीछे की वजह के बारे में एंड साथ ही जानेंगे अब यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए। तो जैसा कि हमने पिछले वीक ही आपको वीडियो बना के दिखाया था कि आरबीआई की ओर से जो प्राइवेट बैंक एंड एसबीआई ये सब भी बड़े नाम थे उनको लॉक इन पीरियड में रखा गया था, जो कि इसमें वो यस बैंक के शेयर बेच नहीं सकते थे। तो वो लॉक इन पीरियड यहाँ पे खत्म हो चुका है कल ही। एंड अब यहाँ पे अगर देखें तो SBI, ICICI bank, HDFC bank, IDFC first bank, Axis bank, Kotak Mahindra bank, Federal bank, ये सभी यहाँ पे अब अपना माल बेच के निकल सकते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारा स्टेक जो यस बैंक का है वो इन सभी प्राइवेट बैंकों एंड एसबीआई के पास पड़ा हुआ है। तो अब वो यहाँ पे अपना माल बेच के निकलने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसके चलते यहाँ पे बड़ा माल बेचने के कारण कल हमें यस बैंक के शेयर में काफ़ी यहाँ पे वॉलेटिलिटी देखने को मिली थी। एंड कल अगर लो की बात करें तो वो चौदह पॉइंट चालीस रुपये का बना चुका था। तो यहाँ पे हमें ट्वेल्व परसेंट तक डाउनफॉल हमें देखने को मिला था। तो यहाँ पे यस बैंक में जो गिरावट है उसका कारण यही सामने आ रहा है, तीन ईयर का लॉक इन पीरियड था वो ख़त्म हो चुका है। तो अब बात करें अगर यहाँ पे इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए एंड उसके ऊपर क्या फ़र्क पड़ने वाला है, तो यहाँ पे अगर हम देखें ये सभी बैंक के अपना पूरे का पूरा स्टेक अभी बेचने वाले नहीं है, क्योंकि वो यहाँ पे पार्शियली प्रॉफिट अपना बुक करने वाले हैं। यहाँ पे वो अभी भी रुकने वाले हैं, अपना पूरा स्टेक ख़त्म नहीं करने वाले, वो अभी रुकेंगे रिजल्ट के लिए। यस बैंक के रिजल्ट कैसे आते हैं उसके ऊपर उनका डिसीजन रहने वाला है। तो आगे हमें भी यहाँ पे यस बैंक के रिजल्ट आने तक उसमें राह देखनी चाहिए एंड रिजल्ट कैसा आता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिसीजन लेना चाहिए। एंड यहाँ पे ये सभी कंपनियाँ स्टेक बेचेगी, इसका मतलब हो जाएगा कि रिटेल इन्वेस्टर यस बैंक में बढ़ने वाले हैं। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न होगा उसमें भी हमें रिटेल इन्वेस्टर्स ही अब दिखने वाले हैं, क्योंकि ये बड़े नाम इसमें से निकल जाने वाले हैं। तो ये एक फ़र्क पड़ेगा यस बैंक की शेयर, शेयर होल्डिंग पैटर्न में। तो यहाँ पे हमें भी अभी कोई भी डिसीजन ना लेके यस बैंक के कुछ लेवल्स को ध्यान में रखना है एंड उस लेवल के अनुसार रिजल्ट आने तक हमें वेट करना है। रिजल्ट आने के बाद उस लेवल के अनुसार हमें डिसीजन लेना चाहिए। यहाँ पे अगर हम लेवल की बात करें तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमने आपको बताया था पंद्रह रुपये के आसपास, जो कि अभी भी बना हुआ है, अभी भी वो इसके नीचे नहीं गया है। लेवल की बात करें तो वो निकल के आ रहा है बारह से तेरह रुपये के आसपास। तो यहाँ तक जब तक शेयर है तब तक हमें इसमें बिकवाली बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। एंड ऊपर तक के लेवल की बात करें तो इसमें हमें बीस से बाईस रुपये के लेवल शॉर्ट टर्म में मिलने के चांसेस दिख रहे हैं, क्योंकि जैसे ही एक बार ये वॉलेटिलिटी खत्म हो जाएगी उसके बाद यहाँ पे हमें ऊपर के और शेयर निकलता हुआ भी नज़र आ सकता है।
तो यस बैंक के शेयर में हमें अभी कोई भी जल्दबाजी ना करके रिजल्ट का वेट करना है एंड जो लेवल बताए उसको आने तक हम इसमें ज़रूर राह देख सकते हैं। एंड अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको तो बिल्कुल भी इसमें चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये हमें शेयर पचास पंचावन से साठ रुपये तक के भाव भी दे सकता है। तो आई होप आपको यस बैंक के शेयर में क्या करना चाहिए वो पता लगा होगा। तो अगर आप ऐसा है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।